हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल exam Job Hub में। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं indian oil corporation limited यानी कि IOCL। इसके बारे में बहुत सारे कैंडिडेट ने जहाँ पे सुना ही होगा कि इसमें बहुत सारी जो वैकेंसीज आती रहती हैं अप्रेंटिस के तौर पे। तो आज इसी वीडियो में हम इस भर्ती के बारे में डिटेल में जानते हैं कि कौन कौन सी जहाँ पे वैकेंसी आई है और कौन कौन इसको अप्लाई कर सकता है और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एज क्राइटेरिया क्या होने वाला है, सब कुछ आपको डिटेल में इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को Like, share एंड subscribe जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दीजिएगा। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जहाँ पे indian oil कॉरपोरेशन की तरफ से ये भर्ती आई है, सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात करते हैं तो ये जो फॉर्म है चौबीस नौ दो हज़ार बाईस यानी कि फॉर्म फिलअप होना शुरू हो चुके हैं। अगर आपने अभी तक इस फॉर्म को फिलअप नहीं किया तो जहाँ फिर आपने फुल डिटेल वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। लास्ट डेट है इसकी तेईस दस दो हज़ार बाईस यानी कि नेक्स्ट मंथ आपको पूरा ही मिलने वाला है फॉर्म को फिलअप करने के लिए। उसके बाद जहाँ पे आप देख सकते हैं tentative date of download the admit card यानी कि आपके जो एडमिट कार्ड है एक नवंबर से शुरू होके पाँच नवंबर तक आपके एडमिट कार्ड जो डाउनलोड हो सकते हैं। उसके बाद रिटन एग्जामिनेशन की डेट भी जहाँ पे मेंशन की गई है जो छः नवंबर को आपका जहाँ पे एग्ज़ाम जो कंडक्ट होने वाला है। उसके बाद जहाँ पे आपका रिज़ल्ट है वो इक्कीस नवंबर को आने वाला है। सब कुछ जहाँ पे जो डिटेल में बताया गया है कि आपका रिटर्न एग्जामिनेशन जहाँ फिर आपका रिजल्ट वो कब आने वाला है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपकी कब होने वाली है, अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार बाईस से लेकर सात दिसंबर तक आपकी जहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाली है, यानी कि नए साल तक आपकी जो ज्वाइनिंग आपकी होने वाली है इस भर्ती के लिए। तो अगर आप एलिजिबल हैं या फिर इन भर्ती में आप इंटरेस्ट रखते हैं अप्रेंटिस भर्ती में तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। सबसे पहले उसके बाद जहाँ पे हम एज लिमिट की बात करते हैं, अट्ठारह से चौबीस साल आपकी एज है तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो इसके बाद जहाँ पे मैं जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसके बारे में भी बताना चाहता हूँ कि क्या इसमें जो रखी गई है। उससे पहले आप देख सकते हैं कि एज लिमिट में अगर आपको रिलैक्सेशन चाहिए तो आप जहाँ पे एस एस टी जो कैंडिडेट हैं उन सभी को जहाँ पे एज में रिलैक्सेशन मिलने वाली है। तो टोटल वैकेंसी आपको पता ही होगा कि मैंने आपको बताई होगी पंद्रह सौ कुछ जहाँ पे टोटल वैकेंसी आने वाली है, पंद्रह सौ पैंतीस जहाँ पे टोटल वैकेंसी आने वाली है। उसके बाद जहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं कि अटेंडेंट ऑपरेशन जो केमिकल प्लांट है, fitter, boiler, secretarial assistant, accountant, data entry operator, chemical, mechanical, electrical instruments जो है इसमें जहाँ पे वैकेंसीज आई हैं। साथ साथ में आप देख सकते हैं कि आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो क्या है, आपकी जो फुल जो वैकेंसी है वो कितनी है, जो आपकी ट्रेड वाइज है वो सभी आप जान सकते हैं। तो गाइस जहाँ पे अगर आपने बीए की है, बीटेक की है, कुछ भी की है रिलेटेड ट्रेड से तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हो।
तो दोस्तों बहुत सारे जो कैंडिडेट होंगे वो ऐसे भी होंगे कि प्लस टू पास जो भर्ती के लिए जहाँ फिर वेट कर रहे होंगे। तो आप जहाँ पे देख सकते हैं डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जहाँ पे प्लस टू पास ही जहाँ पे मांगी गई है, टोटल सेवेंटी थ्री पोस्टेस हैं। इन सभी को आप जो चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आप इनका जो डिटेल नोटिफिकेशन है उसको भी चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइज़ जहाँ पे इसका जो नोटिफिकेशन है जो डाउनलोड हो चुका है, तो आप नोटिफिकेशन को जो डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा हमारे टेलीग्राम चैनल का, उसको आप जो ज्वाइन करके इस जो नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और जहाँ पे खुद ही चेकआउट कर सकते हैं। तो पीरियड ऑफ ट्रेनिंग आप देख सकते हैं बारह मंथ के लिए आपकी जहाँ पे पीरियड ऑफ ट्रेनिंग होने वाला है। तो रिफाइनरी आपको जॉब कहाँ पे आपको मिलने वाली है, गुवाहाटी, जहाँ पे गुजरात, हल्दिया, मथुरा, आरपीसी जो पानीपत है, डिगबोई जो पारादीप है। तो आप इन सभी जो रिफाइनरी को चेकआउट कर सकते हैं। आप अपनी जो ट्रेड के हिसाब से या अपनी जो कैटेगरी के हिसाब से सभी वैकेंसी को चेकआउट कर सकते हैं और अपने इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं पूरा कंप्लीट तरीके के साथ। तो फिटर की देख सकते हैं, बॉयलर की देख सकते हैं, टेक्निकल अप्रेंटिस, डिसिप्लिन केमिकल की चेकआउट कर सकते हैं, मैकेनिकल की। उसके बाद आपकी जो मैंने आपको बताई थी trade apprentice, data entry operator, fresher जो कैंडिडेट है, यानी कि प्लस टू पास जो कैंडिडेट हैं उनकी जहाँ पे देख सकते हैं कि कैटेगरी वाइज जो आपकी पोस्ट कितनी बन रही है और इनकी जो पंद्रह मंथ के लिए जहाँ पे अप्रेंटिस ट्रेनिंग होने वाली है। तो वाइज उसके बाद नीचे हम जहाँ पे और डिटेल की बात करें तो इम्पोर्टेंट नोट्स देख सकते हैं। क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया आप जो एलिजिबल करना होना चाहिए जो आप जो फॉर्म को फिलअप कर कर रहे हैं। एज लिमिट को चेकआउट कर सकते हैं, अठारह से चौबीस साल आपकी एज लिमिट है। आपको रिलैक्सेशन भी मिलने वाली है एज में। एस सी एस टी जो ओ बी सी कैंडिडेट हैं उन सभी को date of recruiting eligibility criteria, यानी कि आपने जो क्राइटेरिया जो पार कर रहे हैं वो तीस नौ दो हज़ार बाईस तक आपने कंप्लीट किया होना चाहिए, उसको भी आप जहाँ पे चेक कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी आपकी होने वाली है, सभी डिटेल में आपको जहाँ पे बताया गया है। जहाँ पे आपको अदर कंडीशन भी चेक कर सकते हैं कि इसमें जो स्टाइपेंड है यानी कि आपकी जो सैलरी है वो कितनी होने वाली है। तो इसमें सैलरी की कोई बात नहीं की गई, तो आप देख सकते हैं कि आपको जो सैलरी है जो इनके रूल है उनके अकॉर्डिंग आपको जहाँ पे जो सैलरी मिलने वाली है। इसमें सैलरी का जो पर्टिकुलर जहाँ कुछ जो स्केल पे स्केल है उसके बारे में नहीं बताया गया। इंश्योरेंस कवरेज जहाँ पे आपको मिलने वाला है, discipline, period of application, training, ये सब कुछ आप देख सकते हैं। इनके रूल के अकॉर्डिंग सब कुछ आपका जहाँ पे होने वाला है। उसके बाद how to apply, आप फॉर्म को ऑनलाइन मोड के द्वारा जहाँ पे जमा करवा सकते हैं। और इनकी जो यूनिट है उन सभी के जहाँ पे आपको ईमेल और नंबर्स आपको जहाँ पे दिखाई देंगे। अगर आपको कोई भी ये फॉर्म भरते वक्त जो जहाँ किसी बात को रिलेटेड कोई क्वेरी है तो आप इन सभी नंबरों पे कॉल या फिर आप ईमेल कर सकते हैं। तो गाइज़ इन सभी को आप चेकआउट कर सकते हैं, फुल डिटेल वीडियो है। अगर आपको वीडियो में कुछ समझ नहीं आए तो प्लीज़ वीडियो के नीचे आप कमेंट में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको जल्दी रिप्लाई कर दूंगा। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ वीडियो को Like, share and subscribe जरूर कर लीजिए इस चैनल को। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।